A very warm welcome to all of you students. I am going to guide you in English language. English को इम्प्रूव कैसा किया जाए? English इतनी ज़रूरी क्यों है? क्यों English लैंग्वेज को हर जगह पर इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है? English में एक ऐसा क्या है कि हर इंसान ये चाहता है कि मैं English सीखूं, मैं अच्छी English बोलूं, मैं अच्छी वोकैबुलरी यूज़ करूं। ऐसा क्या है English लैंग्वेज में, क्या है कमाल इस लैंग्वेज का जो हर इंसान इस लैंग्वेज को सीखना चाहता है, बोलना चाहता है? Why is it so important and how to learn this language, how to improve our English? इन सभी सवालों के जवाब ढूंढने में मैं आपकी मदद करने वाली हूं बच्चों। सो, जैसे कि आप सभी जानते हो कि English लैंग्वेज बहुत सारी अलग-अलग जगहों पर यूज की जाती है because it is used as a formal language. Students, कहीं भी आप अगर चले जाते हो तो सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन भी लोग English में लेना ही पसंद करते हैं। सो, इस English लैंग्वेज की इतनी ज़्यादा अहमियत है, जिस तरीके से हमारे लिए पैसे ज़रूरी होते हैं, बट पैसे सब कुछ नहीं होते। सिमिलरली English लैंग्वेज भी it plays a very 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 important role and I am going to explain that importance to you. आज हम जानेंगे English इतना इम्पोर्टेंट क्यों है और हम हमारी English को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो तैयार है आप ये जानने के लिए कि इस English लैंग्वेज की माया क्या है, क्या जादू है इस लैंग्वेज में, ऐसा क्या है जिस वजह से इस लैंग्वेज को और English स्पीकिंग पीपल को जो फ्लुएंटली English बात करते हैं उनको इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती है। जो इंसान बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी बात को, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर पाता है English लैंग्वेज में, वो एक बहुत ही बढ़िया ओरेटर साबित होता है बच्चों। हर लेक्चर में आपको नए नए वर्ड सिखाती रहूंगी। सो आज के लेक्चर का पहला वर्ड जो हमने आज नया सीखा है वो है ओरेटर। ओके स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, a very well spoken person, जो बहुत अच्छा बोलता हो उसे ओरेटर कहा जाता है। चलिए फिर ये हम जान लेते हैं कि English इतनी ज़रूरी क्यों है, कहाँ, कैसे और कब हम English यूज करते हैं। सो, बच्चों, सबसे पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ English को इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि दुनिया भर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो English लैंग्वेज में बात करते हैं। It is commonly widely used everywhere, it is understood by many people around the world. बहुत सारे लोग हैं जो English भाषा को आसानी से समझ लेते हैं because as simple as it is, it is the most spoken language, students. बहुत ज़्यादा यूज की जाती है, बहुत ज़्यादा लोग इस लैंग्वेज में बोलते हैं, इसीलिए English लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। और बच्चों, जैसे कि मैंने कहा, English वाइडली यूज्ड है, कहाँ यूज होगी ये लैंग्वेज?
ये यूज होगी न्यूज़पेपर्स में, मैगजीन्स में, आर्टिकल्स में, इंटरनेशनल ट्रेड और बिजनेस के रिलेटेड जो बुक्स आती हैं, वर्कशीट्स आती हैं, बहुत सारे पेपर्स, जर्नल्स, सभी में जो लैंग्वेज यूज होती है बच्चों, इंग्लिश लैंग्वेज काफ़ी हद तक यूज होती है बुक पब्लिशिंग में भी। कोई भी बुक, कोई भी चीज़ आप लिखना चाहो तो इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जिसमें पक्का ज़रूर ये बुक छपेगी। सो आप समझ रहे हो कि इंग्लिश लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। आपको कुछ भी पढ़ना हो, कुछ भी देखना हो तो इंग्लिश लैंग्वेज में मेंशन होता है। और बच्चों, एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है और वो ये है that people who can speak English are highly sought after by companies of many types. अगर आपको अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होना है, किसी एक सक्सेसफुल बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करना हो, कोई बहुत ही बढ़िया बिजनेस करना हो, तो हर ऐसी जगह पर जहाँ पे प्रोफेशनल एनवायरनमेंट है वहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज मैटर्स। ये देखा जाता है कि आप बात कैसे करते हो, अपनी बात को कैसे प्रेजेंट करते हो, दूसरों को कन्विंस कर पाते हो या नहीं। इन सभी चीज़ों में English plays a very important role. तो बच्चों, अब आप बोलोगे मैम अब तो हम क्लास टेंथ में हैं, इतनी ज़्यादा इंग्लिश की इंपॉर्टेंस हमें बता दीजिए। स्कूल पॉइंट ऑफ व्यू में बच्चों, अब जो आपकी उम्र है, अब अगर आप देखो तो शॉर्ट टर्म फ़ायदा भी अगर आप देखना चाहोगे तो स्कूल के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं बच्चों, इंग्लिश पता है कहाँ काम आएगी? हर जगह। मैथ्स में सवाल कौन सी लैंग्वेज में होते हैं? इंग्लिश में। एसएसटी में सवाल कौन सी लैंग्वेज में होते हैं? इंग्लिश में। साइंस में प्रिंसिपल कैसे समझाओगे? इंग्लिश में। बच्चों, आपको एक सवाल दिया जाएगा जिसको समझना है वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। I agree and I understand that Hindi is our national language, but you know that English also plays a very, very, very important role. क्योंकि हर सब्जेक्ट में एकेडमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू में भी इंग्लिश बड़ा ज़रूरी है। स्कूल के एकेडमिक सब्जेक्ट्स में इंग्लिश बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर देता है। और अगर बात आए, आप कभी भी किसी से मिलने जाओ, कोई फॉर्मल मीटिंग में, कोई गैदरिंग में, किसी पार्टी में, किसी इवेंट में, बच्चों हर जगह इंग्लिश लैंग्वेज का ही प्रयोग होता है। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है, there are two people sitting in front of you, दो लोग आपके सामने बैठे हैं, एक बंदा हिंदी में बात कर रहा है और एक बंदा अगर इंग्लिश में, अगर एक बंदा मदर टंग में बात कर रहा हो तो इंग्लिश लैंग्वेज में जो बात कर रहा होता है उसका बैकग्राउंड ना जानते हुए, उसकी टैलेंट, उसके स्किल्स को ना जानते हुए, सिर्फ इस बेसिस पे कि वो बंदा इंग्लिश में बात कर रहा है, वो समझदार और इंटेलिजेंट माना जाता है। बच्चों, कई जगहों पर इंग्लिश लैंग्वेज में बात करना एक बहुत ही बढ़िया इंप्रेसिंग फैक्टर साबित होता है। आप अगर अपना बढ़िया इंप्रेशन जमाना चाहते हो तो यूज गुड इंग्लिश लैंग्वेज।
आपको सोसाइटी में एक अच्छी पोजीशन के लिए, एक बढ़िया इंप्रेशन जमाने के लिए इंग्लिश लैंग्वेज बड़ा काम आएगा। सो, बच्चों, अब हमें पता चल गया है कि इंग्लिश बड़ी ज़रूरी है। यस, बहुत ज़रूरी है। अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को इम्प्रूव करने के लिए भी इंग्लिश ज़रूरी है बच्चों। अगर आपसे कोई सवाल पूछा जाए, आपको आता हो, आप अपने भाव को सही तरीके से एक्सप्रेस कर पाते हो तो आपको डर नहीं लगेगा। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है, आप फ्लुएंटली बोल पाएंगे तो you will not be scared, you will surely feel confident. तो मेरी जिम्मेदारी है आपको इंग्लिश लैंग्वेज में कॉन्फिडेंट फील करवाने की। अब आप बोलोगे मैम इंग्लिश इंपॉर्टेंट है, ये तो हम समझ गए, ये भी तो बताइए कि अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कैसे किया जाए, how to improve our English. ये एक सवाल बहुत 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 ज्यादा महत्व रखता है। It is very important question. मुझे इंग्लिश की महत्व पता चल गया है, ज़रूरी है ये पता चल गया है, पर मैं इम्प्रूव कैसे करूं, क्या करूं जिससे मेरी इंग्लिश इंप्रूव हो सकती है? Listen to me very very carefully students. आपने देखा होगा जब भी आप कहीं जाओगे तो सबसे पहले आपसे ये उम्मीद की जाती है कि आप ध्यान से सुनो। क्यों भाई सुनना क्यों है? ताकि हम समझ सकें और फिर रिएक्ट कर सकें। आपको पंखे की भी आवाज़ आती है, अपने मदर की भी आवाज़ आती है बात करते वक्त, पर पंखे की आवाज़ हम सुनकर अनसुना कर देते हैं। पर अगर मदर कुछ कह रही है तो हम ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं, ताकि हम उसे वापस रिप्लाई कर सके, उस बात पे रिएक्ट कर सके। So students, you should understand English improve करने का पहला स्टेप क्या होगा? ध्यान से सुनना। स्कूल में भी तो यही चेक होगा, होगा कि नहीं? टीचर पढ़ाता है, पूछता है आपसे कि ठीक से सुनाई दे रहा है, ठीक से समझे कि नहीं, राइट और wrong? So listening plays a very important role. सबसे पहली चीज होगी बच्चों, आपको कुछ समझाया जा रहा है वो समझो तो सही, और समझने के लिए ध्यान से सुनना बड़ा जरूरी है। तो you need to listen first. अब आप बोलोगे मैम सुनना तो बड़ा आसान है, आराम से बैठो और सुनो। इतना आसान नहीं है। अगर आपने सुना है ध्यान से तो अब हम चेक करें अगर कि आपने ठीक से सुना या नहीं। स्कूल में ये चेक किया जाता है कि आपको जो पढ़ाया गया वो आपने समझा, सुना कि नहीं। कैसे चेक करते हैं? They make you get stand up, आपको खड़ा किया जाता है और बोलता है बताओ क्या समझ आया। They check your speaking skills. पता कैसे चलेगा कि आपको एक बात समझ आ गई है बच्चों, पता कैसे चलेगा, राइट? सो जैसे ही आपने कुछ समझा, चेक करने के लिए कि आपको समझ आए कि नहीं, आपको बोलने को कहा जाएगा। And then students, listening is a key role. आपको ध्यान से सुनना बड़ा जरूरी है। Listening, speaking are one of the most important factors of English.
अब आप बोलोगे मैम चलो मैं बहुत ध्यान से सुनूंगा और जब मैं बोलूंगा तो मैं डर जाऊंगा, मुझसे बोला नहीं जाएगा। तो अब बोला नहीं जाएगा तो क्या करें? फिर आप बोलते हो बुलवाओ मत, लिखवा लो। कितने सारे बच्चे ऐसे हैं जो बोलने से डरते हैं, हिचकिचाते हैं, they hesitate to express themselves. And students, then comes one more important thing which is writing. आप कहोगे मैम बोलूंगा नहीं, लिखवा के देख लो, I will write it down and you check it, लिख के देख लो। हाँ, writing also plays a very important role. इसीलिए इतना जरूरी हो जाता है बच्चों, क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में ये राइटिंग सारा खेल बदल देती है। आपने कितने भी अच्छे से सुना हो, समझा हो, पर अगर आपने ध्यान से ठीक से लिखा नहीं तो क्या मार्क्स आएंगे? नहीं आएंगे ना। और बच्चों लिखने के लिए एक काम करना पड़ता है और वो है पढ़ना पड़ेगा। You need to read first, right? लिखना बड़ा आसान है, अरे लिखें कैसे जब तक पढ़ेंगे नहीं? क्या एक बार सुन के समझ के आप एग्जाम में लिख पाओगे? नहीं। क्वेश्चंस टीचर क्यों लिखवाता है आपसे? ताकि आप समझो, नोट करो, सीखो। Right students, you need to understand कि हर चीज एक दूसरे से लिंक्ड है। अगर आप सुनोगे नहीं तो समझोगे कैसे, और समझने के बाद बोलोगे नहीं तो पता कैसे चलेगा कि आता है? एग्जाम में लिखने के लिए पढ़ना तो पड़ेगा ही। So all these things are linked to each other and these skills are checked by a teacher in a school और इन एनी एनवायरनमेंट जहां आपको जज किया जाता है। इन चीज़ों पे ज़रूर जज किया जाएगा एक लैंग्वेज में। हिंदी भी आपको ऐसे ही सीखनी है, कोई भी लैंग्वेज अगर सीखनी हो तो these four things play very important role: listening, speaking, reading and writing. ये चार चीज़ें सुनने में जितना आसान, लिखने में जितना आसान लगते हैं ना, पर जब इम्प्लीमेंटेशन की बारी आती है बहुत जोर लगता है बच्चों। हमें धीरे-धीरे अपने सारे इन स्किल्स पर काम करना होगा। We need to improve them so that when time comes हमें डरने की ज़रूरत ना पड़े। Listening, speaking, reading, writing is the key. You need to understand इन चारों स्किल्स को जब आप इंप्रूव करोगे तभी आएगा आप में कॉन्फिडेंस, तभी आप इंग्लिश को बहुत अच्छे से फ्लुएंटली अपने दिनचर्या में अडेप्ट कर पाओगे। इन सभी चीज़ों पे ध्यान देना होगा। अब आप बोलोगे मैम ये तो आपने बहुत इजीली बोल दिया, पर कैसे करें इन्हें इम्प्रूव? लिसनिंग पे क्या किया जाए, रीडिंग में क्या किया जाए, स्पीकिंग में क्या करें और राइटिंग में क्या करें? इन्हें बच्चों जनरली कहा जाता है L S R W skills. क्या कहते हैं बच्चों? L S R W skills, short में listening, speaking, reading and writing. Clear? अब जब आपके मन में ये सवाल आ ही गया है कि इंग्लिश को अगर मुझे अच्छे से इम्प्रूव करना है तो मुझे इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए। समझ में कैसे आए कि आपको इंग्लिश आती है?
आप बहुत टैलेंटेड हो, बहुत इंटेलिजेंट हो, बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स आपने स्कोर कर रखे हैं, पर कोई मानेगा अगर आप फ्लुएंटली बोल ना पाए तो? ये बात बतानी पड़ेगी लोगों को। Fluently speaking English is the key. आपकी इंग्लिश फ्लुएंट होनी चाहिए। फ्लुएंसी का क्या मतलब है, फ्लुएंट का क्या मतलब है? बिना अटके बोल पाना, बिना डरे, अच्छे से, बिना रुके, स्मूथली, अच्छे से, पानी की तरह बहना ही फ्लुएंटली इंग्लिश बात करना होता है। और अगर इंग्लिश में बात करनी है तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना होगा। आपको कुछ बताना है तो पहले सुनना पड़ेगा ना, सवाल क्या था। अपनी बात रखने के लिए you need to listen to it first. So guys, पहले हम ध्यान से सुनेंगे और जब सुन लेंगे अच्छे से, अच्छे से हमें पता चल गया वो क्या पूछ रहा है, question we have understood, then we will speak, और फिर हम देंगे हमारा आंसर, है ना बच्चों। लिसनिंग, स्पीकिंग, और फिर एग्जामिनेशन में मार्क्स अगर आपको लाने हैं तो आपको घर जाके उसको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि एक बार में तो चीज़ें याद होती नहीं है। It takes time, you need to revise, you need to read it, right. और फिर प्रॉपर रिविजन और प्रैक्टिस के बाद आप दोबारा से बिना देखे अगर चाहो तो वो चीज़ लिख पाते हो। यही तो प्रोसेस होता है। क्लास में पहले आप सुनते हो, फिर टीचर चेक करता है कि आपने ठीक से सुना कि नहीं, फिर आप घर जाकर उसी चीज़ को पढ़ते हो and then you can write it well. इसी प्रोसेस को अपने को स्मूथ करना है और अपने आप को बेस्ट प्रूव करना है बच्चों। सो, अब मैंने आपको बता ही दिया है कि लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग जरूरी है एंड आई होप स्टूडेंट्स आप इनके बीच का लिंक भी समझ गए हो। All these four skills are interlinked to each other, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ये। अगर मुझे एग्जाम अच्छे से लिखना है तो का क्लास अगर मैंने ना सुनी हो तो क्या मैं लिख पाऊंगी? मुझे डर रहेगा ना, एब्सेंट थी मैं तो क्लास में, मुझे तो याद ही नहीं है। वो डर है इसीलिए है क्योंकि हमने क्लास नहीं ली, हमने समझा नहीं, we didn't listen to the topic. तो बच्चों, listening is linked to writing. अगर क्लास ध्यान से सुनोगे नहीं तो लिखोगे कैसे? और लिखने के लिए याद होनी चाहिए चीजें, तो एक बार पढ़ना पड़ेगा, रीडिंग देनी पड़ेगी, हाँ या ना? बच्चों, सारे ही स्किल्स का अलग ही महत्व है, अलग इंपॉर्टेंस है and you need to understand that English language is dependent on these four pillars. ये चारों आना बड़ा जरूरी है, ओके? इन सभी पे हमें काम करना होगा। मुझे सिर्फ आपके एग्जामिनेशन में 90 प्लस स्कोर ही नहीं चाहिए, बट मैं चाहती हूं जब मेरा स्टूडेंट परफॉर्मेंस में आए, ग्राउंड जीरो पे काम करने का जब वक्त आए तो वो ना घबराए, वो खुल के बात कर सके, अपने पॉइंट को दूसरे को समझा सके। इसीलिए इंग्लिश लैंग्वेज को मैंने एज ए पैशन चुना है और आपकी इंग्लिश इंप्रूव करने की जिम्मेदारी अब हुई मेरी बच्चों। सो, जैसे कि अब आप अच्छे से समझ गए हो लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग इंटरलिंक्ड है, तो आपको एक एक चीज पर, एक एक बारीकी पर अब ध्यान देना होगा। बच्चों, लिसनिंग ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलोगे मैम सुन ली क्लास बस। बेटा आपको अगर अच्छा परफॉर्म करना है, आपको अगर अपना इंप्रेशन अच्छा बनाना है तो इसी से होगा। अब आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ तो आप देखना कैसे चुटकियों में समझ जाओगे। जब आप एक क्लासरूम में पढ़ते हो तो बहुत सारे बच्चे होते हैं, पर टीचर को ऐसा होता है ना कई बार कि एक दो बच्चे ज़्यादा पसंद होते हैं। टीचर अपने बच्चे को फेवरेट पता है कैसे चुनता है? Directly depending on their listening skills. Teacher class में आता है और बोलता है open page number 45, para number 2, line number 3 पढ़ के बताओ। जो बच्चा ये चीज ध्यान से सुन लेगा, इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लेगा, हाँ वो बच्चा तेज है, वो सुन रहा है और मेरी बात को फॉलो भी करेगा। हाँ या ना? लिसनिंग स्किल एक ऐसा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसपे टीचर बच्चे को जज करेगी, जिसपे आपको आपके पेरेंट्स जज करेंगे, आपके पड़ोसी जज करेंगे, सब लोग करेंगे। ध्यान से नहीं सुनोगे तो बोल देंगे ना, पता नहीं ध्यान कहाँ है इस बच्चे का, बोलते हैं ना। तो देखा, हमें ऐसे नहीं होना है। We need to improve our listening. और बच्चों, लिसन टू अंडरस्टैंड, सिर्फ नाम के वास्ते नहीं सुना, यहाँ से सुना और यहाँ से निकाल दिया, ऐसे नहीं होना चाहिए बच्चों। भगवान ने आपको दो कान दिए हैं, तो इंफॉर्मेशन को हमें स्टोर करना होगा। जरूरी बातों को अपने दिमाग में रखने के लिए दोनों तरफ कान दिए गए हैं बच्चों, ताकि आप हर तरफ से इंपॉर्टेंट चीजें बटोर लो और अपने माइंड में स्टोर कर लो। Okay, you need to listen to understand, समझना होगा, जो काम की चीज है उस पर ध्यान देना बड़ा जरूरी है। हाँ या ना? हम ध्यान से सुनेंगे चीजों को और फिर जब वक्त आएगा बोलने का, अपने आप को प्रूव करने का, डर लगता है ना बहुत बच्चों को, स्टेज फियर है मैम, बहुत ज्यादा स्टेज फियर है मुझमें तो। अरे बच्चों, हम इस स्टेज फियर का भी इलाज ढूंढेंगे। मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपनी स्पीकिंग को कैसे इंप्रूव करना है। बिना डरे बिना हिचकिचाए इंग्लिश बोलनी है हमें। हमें सिर्फ अपने घर वालों से नहीं बल्कि स्ट्रेंजर से भी इंग्लिश में बात करनी आनी चाहिए। जिन्हें हम नहीं जानते उनके आगे भी कॉन्फिडेंट महसूस करना होगा, और उसके लिए हमें हमारी स्पीकिंग स्किल्स पे ध्यान देना होगा, राइट? स्पीकिंग स्किल्स बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश किसकी कितनी अच्छी है, आप जिस हिसाब से बात करते हो ना, अपनी बात प्रेजेंट कर पाते हो कि नहीं। आप टैलेंटेड हो but if you can not express it, दिक्कत हो सकती है बच्चों, और वो दिक्कत आप सबको नहीं होने वाली, ठीक है? You will have to just listen to the classes carefully. और अब बारी आपकी है, मेरे एक्सपीरियंस का फायदा आप उठाएंगे। मैं आपको सारे ट्रिक्स और टेक्निक्स बताऊंगी जिससे आप अपनी परफॉर्मेंस को बेस्ट बना सकते हो। You will be speaking well and to the level of attaining success. तो तैयार हैं आप? अब बारी आपकी है, Pooja Mam से सीखनी है इंग्लिश, और जब आप बोलोगे तो आप घबराओगे नहीं। इन सभी चीज़ों की टेक्निक्स मैं आपको सिखाऊंगी बच्चों। You need not worry at all, just follow the instructions carefully. I know बहुत लोगों का मन होता है कि मैं स्टेज पे जाके बोलूं, पर डर लगता है।
डोंट वरी, इस साल हम इन सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढ लेंगे। And then comes reading skills. अरे भाई, क्लास में रीड करना पड़ता है, टीचर खड़ा करके बोलता है ना पैराग्राफ पढ़ो, बोलता है कि नहीं? और जो बच्चा ठीक से नहीं पढ़ पाता है उसका इंप्रेशन लो हो जाता है। कुछ लोग शब्दों को खा जाते हैं, कुछ लोग मुश्किल वर्ड आते ही घबरा जाते हैं। आपको नहीं घबराना है, आपको बिना डरे वर्ड को समझना है, उसका प्रोनाउंसिएशन को समझना है, ठीक तरीके से उसको प्रोनाउंस करना है, and then you will surely rock it. पढ़ना आना चाहिए। क्यों भाई, क्यों आना चाहिए पढ़ना? घर पे कभी भी कोई भी बोलता है न्यूज़पेपर पढ़ के बताना आज की खबर क्या है, एड्रेस देख के बताना कहाँ जाना है। बेटा रीडिंग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, डेली लाइफ्स में बहुत ज्यादा यूज होती है बच्चों। एवरीवेयर, एग्जाम के लिए पढ़ना पड़ेगा, कोई इन्फॉर्मेशन दी गई पढ़नी पड़ेगी, न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा। रीडिंग इज जस्ट पानी पीने के समान, बहुत जरूरी है, हाँ या ना? लोग नॉवेल्स पढ़ते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन कैसे मिलेगी? पढ़ोगे तभी तो मिलेगी। दुनिया में कितना कुछ हो रहा है, आप तक कैसे पहुंचेगा बताइए? आप तक पहुंचेगा तो आपको पढ़ना भी तो पड़ेगा। इंटरनेट के माध्यम से सब कुछ अपने हाथ में है, पर हमें रिसर्च करनी पड़ेगी, हमें पढ़ना पड़ेगा to get what it is, right students? अब बारी आ गई है ये समझने की कि जब हम पढ़ते हैं ना बेटा, जब हम पढ़ाई करते हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनके बिना दूसरा एक दूसरे अधूरे हैं। अगर आप रीडिंग क्लास में ठीक से नहीं करोगे तो आप एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को पढ़ के कैसे आंसर कर पाओगे? टाइम मैनेजमेंट का जब खेल आएगा, जो बंदा ढीला रह गया क्या वो जीत पाएगा? बिल्कुल नहीं। तो हमें हमारे पास जितना वक्त है, वक्त की कीमत को समझते हुए इन सभी चीजों को सीखना है, राइट? जल्दी जल्दी काम खत्म करने होंगे हमें, जो जरूरी है उनसे डील करना है और उन्हें सीखना होगा। और English लैंग्वेज में इट्स ऑलवेज लेट बेटा, जितनी जल्दी हो सके सीखिए चीज़ों को, इस्तेमाल कीजिए, यूज़ कीजिए, so that you create a very good impression around the people around you, आपके आसपास जो लोग हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, आपकी लिसनिंग कितनी भी अच्छी हो, स्पीकिंग कितनी भी अच्छी हो, रीडिंग कितनी भी अच्छी हो, अगर लिख नहीं पाओगे तो एग्जाम में नंबर नहीं आएंगे। रिजल्ट चाहिए आप सभी को, चाहिए ना रिजल्ट? अच्छे अच्छे मार्क्स आपको चाहिए, और अगर मार्क्स चाहिए तो जो पढ़ा, जो सुना, जो समझा, उस सबको लिखना पड़ेगा वक्त आने पर। इसीलिए तो टीचर का काम है आपको बताना। We will speak up and explain you everything, you will listen to it, you will understand it, you will read it and finally you will write it and excel in your examinations, है ना बच्चों? तो अभी आप ये बात समझ गए होंगे कि English को इम्प्रूव करने के लिए लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग को इम्प्रूव करना है। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि English में ये कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बच्चों। वोकैबुलरी, ग्रामर, लिटरेचर, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनसे दोस्ती आपको करनी होगी, तभी हमारी लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग अच्छी होगी। तैयार हो फिर आप? मेरे लेक्चर्स के साथ हम इन सभी मुश्किल मुश्किल चीज़ों से दोस्ती करेंगे। एंड व्हेन टाइम कम्स, हम सिर्फ लिटरेचर पढ़ के मार्क्स नहीं लाएंगे, हम ग्रामर को भी सही अटेम्प्ट करेंगे, हम वक्त आने पर बोल भी पाएंगे और चीज़ों को याद करके लिख भी पाएंगे। So guys, stay tuned with me, we will have fun, we will learn English, बहुत सारी एक्टिविटीज़ करेंगे, नई नई चीज़ों को सीखेंगे और रटना नहीं है, मस्ती के साथ चीज़ें समझ भी आएंगी, लॉजिकल अप्रोच से मैं आपको समझाऊंगी and things will be nice, quick and we will have fun. और मेरा हर स्टूडेंट कॉन्फिडेंटली English बोलेगा। तो तैयार हो आप मेरा स्टूडेंट बनने के लिए? So see you soon students.